नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube channel exam learner में आपका स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग देखेंगे आधुनिक भारत का इतिहास का UPPCS 2012 से लेकर 2019 तक के प्री और मेंस परीक्षा में पूछे गए सभी प्रश्न। दोस्तों इसे हम जो है दो पार्ट में कंप्लीट करेंगे, क्योंकि आपको पता होगा कि Modern History वाले पार्ट से जो है कितने सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो वीडियो जो है बहुत ही लंबा हो जाता है, करीब करीब साढ़े तीन सौ प्रश्न होंगे प्री और मेंस को मिला करके। तो इस वीडियो में हम लोग केवल जो है प्री में पूछे गए सभी प्रश्नों को जो है देखेंगे और सेकेंड पार्ट जो आपका आएगा उसमें हम लोग मेंस में पूछे गए सभी प्रश्नों को जो है डिस्कस करेंगे। तो दोस्तों वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा और चैनल को अभी तक आप सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, जिससे आने वाले अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको पहले मिल जाए और इसका पीडीएफ आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा। नीचे डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक दे दिया गया है, वहाँ से ज्वाइन करके आप पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो आपका जो है सबसे पहला प्रश्न है 2019 UPPCS 2019 में पूछे गए जो है प्रश्न है ये। तो सूची वन को सूची टू के साथ मिलान करना है और कूट के माध्यम से बताना है कि कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा यहाँ। तो चलिए देखते हैं। पहला आपका दिया गया इलाहाबाद की संधि। तो इलाहाबाद की संधि हुई थी आपकी 12 अगस्त सत्रह सौ पैंसठ को, तो ए का हो जाएगा चौथा। और बी है आपका मंगलौर की संधि। मंगलौर की संधि हुई थी आपका सत्रह सौ चौरासी में, तो बी का हो जाएगा आपका दूसरा। उसके बाद जो है सी है सालबाई की संधि, यह सत्रह सौ बयासी में हुआ था, सी का हो जाएगा पहला। और डी है मद्रास की संधि, यह हुआ था सत्रह सौ उनहत्तर ईस्वी में, तो डी का हो जाएगा आपका तीसरा। चार दो एक तीन जिस ऑप्शन में होगा वह सही हो जाएगा आपका चार दो एक तीन, तो आपका सी विकल्प जो है यहाँ सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं आप। निम्नलिखित घटनाओं को कालानुक्रम में व्यवस्थित कीजिए और नीचे दिए गए कोटों में से सही उत्तर चुनिए। पहला है आपका पूना पैक्ट, दूसरा है गांधी इरविन समझौता, तीसरा है क्रिप्स मिशन और चौथा है आपका सविनय अवज्ञा आंदोलन। तो आपको कूट के माध्यम से जो है इसे बताना है कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा। तो चलिए जो है देखते हैं। तो पूना पैक्ट जो है आपका यह 1932 में हुआ था। उसके बाद गांधी इरविन समझौता यह 5 मार्च 1931 को हुआ था, 5 मार्च 1931 को हो जाएगा। और क्रिप्स मिशन जो है ये आपका हो जाएगा 1942। क्रिप्स मिशन कब हो जाएगा? तो यह आपका 1942 होगा। और सविनय अवज्ञा आंदोलन यह हो जाएगा आपका 1930। सविनय अवज्ञा आंदोलन क्या हो जाएगा? 1930 हो जाएगा। तो आपको क्रम से लगाना है तो सबसे पहले हो जाएगा आपका सविनय अवज्ञा आंदोलन यानी कि चौथा, फिर जो है आपका हो जाएगा यहाँ देख सकते हैं आप 1931, 5 मार्च 1931, फिर जो है तीन हो जाएगा, फिर जो है आपका यहाँ पहला हो जाएगा पूना पैक्ट पहला, उसके बाद जो है लास्ट में हो जाएगा आपका क्रिप्स मिशन 1942। तो चार, सॉरी यहाँ दो होगा, चार दो एक तीन, चार दो एक तीन जिस ऑप्शन में होगा वह सही हो जाएगा। चार दो एक तीन आप देख सकते हैं विकल्प सी जो है यहाँ सही हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, असैनिक प्रशासन 1905 के संदर्भ में कौन सा कथन सही है? पहला है लॉर्ड कर्जन ने प्रांतीय सीमाओं को पुनर्गठित करने का निर्णय लिया। दूसरा है पूर्वी बंगाल और आसाम नामक एक नया प्रांत बनाया गया। तो नीचे दिए गए कूटों में से सही उत्तर चुनिए। तो प्रश्न संख्या चौदह का जो है आपका यहाँ बी ऑप्शन सही हो जाएगा, दोनों ही जो है सही है, यानी कि असैनिक प्रशासन 1905 के संदर्भ में लॉर्ड कर्जन ने प्रांतीय सीमाओं को पुनर्गठित करने का निर्णय लिया था और पूर्वी बंगाल और आसाम नामक एक नया प्रांत बनाया गया था। तो दोनों ही सही है, आपका बी विकल्प सही हो जाएगा यहाँ। अगला क्वेश्चन आपका, मुस्लिम लीग एवं भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के बीच राजनीतिक गतिरोध को दूर करने के लिए सी आर फार्मूला किसने बनाया था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी राजगोपालाचारी ने। मद्रास प्रांत के प्रभावशाली नेता सी राजगोपालाचारी ने मुस्लिम लीग एवं भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के बीच राजनीतिक गतिरोध को दूर करने के लिए जुलाई 1944 में, आर ओ आर में जो है पूछा भी गया था आपका, तो जुलाई 1944 में दोनों पक्षों के मध्य समझौते की एक योजना गांधी जी की स्वीकृति से प्रस्तुत की थी, जिसे सी आर फार्मूला कहा जाता है, और जिन्ना ने इस फार्मूले को जो है अस्वीकार कर दिया था। तो बी विकल्प यहाँ सही हो जाएगा, राजगोपालाचारी। अगला क्वेश्चन है आपका, the rise and growth of economic nationalism in India के लेखक कौन है? तो ऑप्शन आप देख सकते हैं यहाँ, तो इसका सही आंसर हो जाएगा option D Bipin Chandra. The rise and growth of economic nationalism in India, economic policies of Indian national leadership, ये आपका 1880 से 1905 प्रसिद्ध इतिहासकार बिपिन चंद्रा द्वारा जो है लिखा गया है। तो डी ऑप्शन जो है आपका यहाँ सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आप देखते हैं, निम्न घटनाओं को कालानुक्रम में व्यवस्थित कीजिए और नीचे दिए गए कूटों में से सही उत्तर चुनिए। पहला आपका महाराजा हरि सिंह ने विलय पत्र पर हस्ताक्षर किए। दूसरा है भारत का संविधान लागू हुआ। तीसरा है जम्मू कश्मीर की प्रभुसत्ता संपन्न संविधान सभा ने भारत में विलय को अनुमोदित किया। और चौथा है आपका कि जम्मू तथा कश्मीर राज्य का नया संविधान लागू हुआ। तो आपको बताना है कोर्ट के माध्यम से कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा। तो यहाँ जो है आपका सी ऑप्शन सही हो जाएगा। सभी जो है यहाँ क्रम से दिया गया है एक दो तीन चार, यानी कि सबसे पहले महाराजा हरि सिंह ने विलय पत्र पर हस्ताक्षर किया था कब? तो 26 अक्टूबर 1947 को। उसके बाद जो है भारत का संविधान लागू हुआ था 26 नवंबर 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को अपनाया गया था। 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को अपनाया गया था और 26 जनवरी 1950 में यह लागू हुआ था। उसके बाद जम्मू कश्मीर की प्रभुसत्ता संपन्न संविधान सभा ने भारत में विलय को अनुमोदित किया था उन्नीस सौ सत्तावन में, 1957 में। और जम्मू तथा कश्मीर राज्य का नया संविधान लागू हुआ था कब? तो ये भी जो है आपका उन्नीस सौ छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ सत्तावन को लागू हुआ था। 26 नवंबर उन्नीस सौ सत्तावन को लागू हुआ था। तो यहाँ जो है आपका सभी जो है क्रम से दिया गया है एक दो तीन चार, तो सी ऑप्शन यहाँ सही हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन है आपका, नेटिव मैरिज एक्ट किस वर्ष पारित किया गया था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी 1872, यानी कि 1872 में। नेटिव मैरिज एक्ट आपका अठारह सौ बहत्तर ईस्वी में पारित किया गया था। इस एक्ट के तहत अंतर्जातीय विवाहों को मान्यता दी गई तथा लड़कियों के विवाह की आयु न्यूनतम आयु 14 वर्ष और लड़कों के लिए जो है यह 18 वर्ष निर्धारित की गई थी। साथ ही इसके द्वारा बहुपत्नी प्रथा को भी प्रतिबंधित किया गया था। तो यहाँ आपका पूछा गया है नेटिव मैरिज एक्ट किस वर्ष पारित किया गया था? सत्रह सौ बयासी, सत्रह सौ, सॉरी, अठारह सौ बहत्तर ईस्वी में। अगला क्वेश्चन है आपका, सूची वन को सूची टू के साथ मिलान करना है और कोड के माध्यम से बताना है कि कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा। तो यहाँ आप देख सकते हैं एक तरफ आपका आंदोलन दिया गया है और दूसरी तरफ वर्ष दिया गया है, तो आपको मिलान करना है। तो चलिए देखते हैं। सबसे पहला आपका पाबना विद्रोह, तो यह हो जाएगा आपका 1873 से 1885। पाबना विद्रोह पश्चिम बंगाल में हुआ था 1873 से 1885। एक का हो जाएगा दूसरा एका आंदोलन, ये आपका उन्नीस सौ बाईस, उन्नीस सौ इक्कीस बाईस में हुआ था आपका, तो बी का हो जाएगा तीसरा। और सी है संथाल विद्रोह, ये आपका अठारह सौ पचपन छप्पन में हुआ था। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति से ठीक पहले संथाल विद्रोह हुआ था आपका, तो सी का हो जाएगा पहला। उसके बाद डी है ताना भगत, ताना भगत आंदोलन ये आपका 1914 में हुआ था, तो डी का हो जाएगा चौथा। तो 2 3 1 4 जिस ऑप्शन में होगा वह सही हो जाएगा आपका। तो आप 2 3 1 4 देख सकते हैं, विकल्प बी जो है यहाँ सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? एक तरफ घटना दिया गया है, दूसरी तरफ वर्ष, आपको बताना है कौन सा सुमेलित नहीं है। तो चलिए जो है देखते हैं। यहाँ आप देख सकते हैं दिया गया सांप्रदायिक निर्णय 1933, जबकि यह है 16 अगस्त 1932 होगा सांप्रदायिक निर्णय। अंग्रेजों की जो है बांटो और राज करो नीति के तहत ब्रिटिश प्रधानमंत्री रैमजे मैकडोनाल्ड द्वारा 16 अगस्त 1932 को सांप्रदायिक निर्णय या जिसको कम्युनल अवार्ड कहा जाता है प्रस्तुत किया गया था, जिसके तहत दलित वर्ग को भी अल्पसंख्यक श्रेणी में मानते हुए मुसलमानों और सिखों के साथ उनके लिए भी विधानमंडलों में सीटों के आरक्षण और पृथक निर्वाचक मंडलों की व्यवस्था की गई थी। तो डी ऑप्शन जो है आपका सुमेलित नहीं है, 1933 आपका दिया गया, ये गलत है, 1932 होगा यहाँ। और बाकी जो है आप देख सकते हैं भारतीय जल सेना अधिनियम 1927, ये आपका सही है, जल सेना यानी कि नौसेना। उसके बाद जो है सविनय अवज्ञा आंदोलन 1930, ये भी सही है। द्वितीय गोलमेज अधिवेशन या सम्मेलन 1931, ये आपका 7 सितंबर से 1 दिसंबर 1931 के बीच जो है सेकेंड द्वितीय गोलमेज सम्मेलन अधिवेशन जो है आयोजित किया गया था। तो सभी सही है, आपका डी विकल्प जो है सही नहीं है।
अगला क्वेश्चन आपका, निम्न घटनाओं को कालानुक्रम में व्यवस्थित कीजिए और नीचे दिए गए कूटों में से सही उत्तर चुनिए। तो आप देख सकते हैं यहाँ, तो चलिए जो है देखते हैं। तो सबसे पहला आपका दिया गया साइमन आयोग की नियुक्ति। तो साइमन आयोग की नियुक्ति कब हुई थी? तो इसकी जो है घोषणा हो गया था आपका 8 नवंबर 1927 को। कब हुआ था? तो 8 नवंबर 1927 को साइमन आयोग की घोषणा की गई थी। उसके बाद जलियांवाला बाग हत्याकांड आपका तेरह अप्रैल तेरह अप्रैल 1919 को हुआ था जलियांवाला बाग हत्याकांड। उसके बाद जो है आप देख सकते हैं यहाँ कि महात्मा गांधी की दांडी यात्रा, ये आपका पाँच अप्रैल उन्नीस सौ, पाँच अप्रैल उन्नीस सौ तीस में जो है प्रारंभ हो गया था यह। उसके बाद फिरोज शाह मेहता की मृत्यु, इनका मृत्यु जो है पाँच नवंबर 1915 को हुआ था। कब हुआ था? तो पाँच नवंबर 1915 को। तो सबसे पहले आपका हो जाएगा फिरोज शाह मेहता की मृत्यु 1915, तो यानी कि चौथा आपका पहले होगा। फिर जो आपका तीसरा हो जाएगा पाँच मार्च, पाँच अप्रैल 1930 महात्मा गांधी की, सॉरी सबसे पहला जो है आपका हो जाएगा फिरोज शाह मेहता की मृत्यु, फिर जो है आपका हो जाएगा यहाँ जलियांवाला बाग हत्याकांड हो जाएगा चार दो, फिर जो हो जाएगा आपका साइमन आयोग की नियुक्ति, और लास्ट में आपका हो जाएगा महात्मा गांधी की दांडी यात्रा। तो यहाँ आपका ए ऑप्शन सही हो जाएगा चार दो एक तीन, चार दो एक तीन आपका सही होगा यहाँ। अगला क्वेश्चन आपका आईएनए के अधिकारियों पर मुकदमा चलाया गया था, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए सही होगा यहाँ, लाल किला दिल्ली में। आईएनए यानी कि आज़ाद हिंद फौज के गिरफ्तार अधिकारियों पर नवंबर 1945 में दिल्ली के लाल किले में मुकदमा चलाया गया था और इस मुकदमे में मुख्य अभियुक्त जो थे वह आईएनए के तीन अधिकारी थे, मेजर शहनवाज खान, कर्नल गुरुदयाल सिंह और गुरुदयाल सिंह ढिल्लो और कर्नल प्रेम सहगल थे, जिन पर जो है राजद्रोह का आरोप था। और इस मुकदमे में बचाव पक्ष के वकीलों का नेतृत्व भूला भाई देसाई द्वारा किया गया था, भूला भाई देसाई द्वारा किया गया था। तो आपका ये विकल्प जो है सही हो जाएगा यहाँ, और सन याद रखिएगा 1945 में चलाया गया था। अगला क्वेश्चन आपका, नीचे दो कथन दिए गए हैं जिनमें एक को कथन ए तथा दूसरे को कारण आर कहा गया है। कथन ये दिया गया आपका कि बंगाल की एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना वारेन हेस्टिंग्स के काल में हुई थी और उसने सर विलियम जोन्स के पक्ष में उक्त विद्वत संस्था की अध्यक्षता का प्रस्ताव अस्वीकार कर दिया था। और कारण आर दिया है कि वारेन हेस्टिंग्स स्वयं एक उद्भट विद्वान तथा प्राच्य विद्या का प्रखर समर्थक था, जो कि संस्कृत, फारसी व अरबी के अध्ययन को प्रोत्साहित करता था। तो यहाँ जो है आपको बताना है कि नीचे दिए गए कूट से सही विकल्प का चयन कीजिए।
तो इसका सही जो आंसर हो जाएगा यहाँ ऑप्शन ए सही होगा। ए और आर दोनों सही है और आर जो है वह कथन ए की सही व्याख्या करता है, तो ए विकल्प जो है आपका सही हो जाएगा यहाँ। वारेन हेस्टिंग्स का जो शासनकाल था याद रखिएगा 1774 से लेके 1785 ईस्वी तक रहा। वह बंगाल का गवर्नर जनरल था। वह स्वयं एक जो है उद्भट विद्वान तथा प्राच्य विद्या का प्रखर समर्थक था, जो कि संस्कृत, फारसी और अरबी के अध्ययन को प्रोत्साहित करता था। उसके सहयोग और समर्थन से ही सत्रह सौ चौरासी ईस्वी में ही पूछा भी गया प्रश्न यह, बंगाल की एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना हुई थी। किसके द्वारा? तो विलियम जोन्स के द्वारा। आगे बढ़ते हैं तो यहाँ जो है आपका ये 2018 में जो है पूछे गए UPPCS प्री एग्जाम में पूछे गए प्रश्न है ये। तो सबसे पहला आपका नीचे दो कथन दिए गए हैं, जिनमें एक को कथन ए तथा दूसरे को कारण आर कहा गया है। कथन ए दिया गया 1946 में मुस्लिम लीग ने कैबिनेट मिशन प्लान के लिए दी गई अपनी स्वीकृति वापस ले ली थी। कारण आर है आपका कि 1946 में गठित अंतरिम सरकार में मुस्लिम लीग शामिल हुई थी। तो नीचे दिए गए कूट से सही विकल्प का चयन कीजिए। तो यहाँ जो आपका सही होगा बी ऑप्शन सही होगा, कथन ए तथा कारण आर दोनों से, परंतु कारण आर जो है वह कथन ए की सही व्याख्या नहीं है। तो यहाँ जो है आपका बी विकल्प सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आप देखते हैं, निम्नलिखित घटनाओं को काल क्रमानुसार व्यवस्थित कीजिए और नीचे दिए गए कोड से सही उत्तर का चयन कीजिए। पहला आपका दिया गया हंटर आयोग, दूसरा सैडलर आयोग, तीसरा है वुड का घोषणा पत्र और डी है आपका सार्जेंट आयोग, सार्जेंट योजना। तो चलिए जो है देखते हैं, हंटर आयोग का गठन कब हुआ था? तो अठारह सौ बयासी में। हंटर आयोग का गठन कब हुआ था? तो अठारह सौ बयासी में हुआ था। और किसके शासनकाल में? तो लॉर्ड रिपन के शासनकाल में। तो लॉर्ड रिपन के शासनकाल में हुआ था अठारह सौ बयासी में हंटर आयोग का गठन। उसके बाद है आपका सैडलर आयोग। सैडलर आयोग का गठन 1917 में हुआ था। कब हुआ था? तो 1917 में हुआ था। और कलकत्ता विश्वविद्यालय की समस्याओं के अध्ययन के लिए डॉक्टर एम ई सैडलर के नेतृत्व में जो है इसका गठन किया गया था। और सी है वुड का घोषणा पत्र। तो ये आपका चार्ल्स वुड द्वारा अठारह सौ चौवन में जो है जारी किया गया था वुड का घोषणा पत्र। और डी है आपका सार्जेंट योजना। सार्जेंट योजना आपका यह 1944 हो जाएगा, 1944। तो क्रम से जो है आप देखेंगे तो यहाँ आपका सबसे पहला हो जाएगा वुड का घोष वुड का घोषणा पत्र हो जाएगा सबसे पहले, यानी कि सी हो जाएगा। फिर जो है आपका अठारह सौ बयासी हंटर आयोग हो जाएगा, यानी कि सी के बाद ए हो जाएगा। फिर जो है आपका बी हो जाएगा सैडलर आयोग 1917, यानी कि यहाँ बी हो जाएगा। और लास्ट में आपका सार्जेंट योजना हो जाएगा 1944 D, C A B D. तो सी ए बी डी आप देख सकते हैं यहाँ डी विकल्प जो है सही है।
अगला क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित नेताओं में किसने क्रांतिकारी संगठन अभिनव भारत समाज की स्थापना की थी? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, विनायक दामोदर सावरकर, यानी कि बी डी सावरकर द्वारा। बी डी सावरकर और उनके भाई गणेश दामोदर सावरकर ने मित्र मेला नामक संगठन शुरू किया गया था, जिसे 1904 में नासिक में वी डी सावरकर ने नाम परिवर्तित कर अभिनव भारत समाज यानी कि यंग इंडिया सोसाइटी नामक क्रांतिकारी संगठन के रूप में स्थापित कर दिया था। तो यहाँ जो है आपका बी ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपका, निम्नलिखित युग्मों में से कौन सही सुमेलित नहीं है? तो एक तरफ आपका विद्रोह दिया गया, दूसरी तरफ वर्ष, आपको बताना है कौन सा सुमेलित नहीं है। तो यहाँ आप देख सकते हैं अहोम विद्रोह 1815 दिया गया है, तो ये जो है आपका गलत है। गोमधर कुंवर के नेतृत्व में जो है 1828 ईस्वी में अहोम क्षेत्र के लोगों द्वारा अहोम विद्रोह प्रारंभ हुआ था, तो ये जो है आपका गलत है। डी अहोम विद्रोह कब हुआ था? तो 1828 में हुआ था। बाकी संथाल विद्रोह अठारह सौ पचपन छप्पन में हुआ था, और कोल विद्रोह 1831 में, खासी विद्रोह अठारह सौ उनतीस में। बाकी सभी सही है, डी ऑप्शन जो है आपका सुमेलित नहीं है। अगला क्वेश्चन आप देखते हैं, निम्न गवर्नर जनरलों में से किसने कांग्रेस को अत्यधिक अल्पसंख्यक लोगों का प्रतिनिधित्व करने वाली कहकर उपहास किया था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए लॉर्ड डफरिन ने। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना वह आपका अठारह सौ पचासी में हुई थी। अठारह सौ भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना के समय जो है भारत का वायसराय कौन था? तो वह लॉर्ड डफरिन था। ये प्रश्न भी जो पूछा गया आपका कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना के समय वायसराय कौन था? तो लॉर्ड डफरिन था। लॉर्ड डफरिन का कार्यकाल जो रहा अठारह सौ चौरासी से लेकर अठारह सौ अट्ठासी ईस्वी तक रहा। उसने कांग्रेस का जो है, कांग्रेस का यह कहकर मजाक उड़ाया था कि यह सूक्ष्मदर्शी अल्पसंख्यकों की संस्था है। तो यहाँ जो है आपका ए ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित युग्मों में से कौन सही सुमेलित नहीं है? तो एक तरफ आपका स्थान दिया गया है, दूसरी तरफ नेतृत्व, तो आपको बताना है कौन सा सुमेलित नहीं है। तो यहाँ जो है आपका डी ऑप्शन देख सकते हैं, लखनऊ से आपका दिया गया लियाकत अली, जबकि लियाकत अली का संबंध जो है इन्होंने इलाहाबाद से नेतृत्व किया था। कहाँ से? तो इलाहाबाद से नेतृत्व किया था लियाकत अली ने। तो यहाँ आपका डी ऑप्शन जो है सुमेलित नहीं। बाकी संभलपुर से सुरेंद्र शाही, गंजाम से राधा कृष्ण दंडसेना, कश्मीर से गुलाब सिंह ने नेतृत्व किया था। और नेक्स्ट है आपका, निम्नलिखित युग्मों में से कौन सुमेलित नहीं है? तो यहाँ आप देख सकते हैं एक तरफ आपका स्थान दिया गया है, दूसरी तरफ नेतृत्व, तो सेम क्वेश्चन है आपका ये। आगे देखते हैं, तो यहाँ जो है आपका 2017 में पूछे गए जो है सभी प्रश्न यहाँ से आप देखने को मिलेंगे। तो पहला प्रश्न है इसमें कि निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए तथा उनके नीचे दिए गए कोड से सही उत्तर का चयन कीजिए। अभिकथन ये दिया गया है, ब्रिटिश काल में सामान्यतः भारत का व्यापार संतुलन अनुकूल था, कारण आ रहा है कि धन की निकासी का स्वरूप अप्रतिफलित निर्यात था। तो कोड के माध्यम से आपको बताना है कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा। तो इसका जो सही आंसर होगा ए ऑप्शन सही हो जाएगा। ए तथा आर दोनों सही है और आर ए की सही व्याख्या करता है।
नेक्स्ट है आपका निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? तो यहाँ जो है आप देख सकते हैं लॉर्ड कॉर्नवालिस का संबंध दिया गया है तृतीय आंग्ल मराठा युद्ध से। तो अंग्रेजों तथा मराठों के मध्य जो है तीन युद्ध हुए थे। प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध वो आपका 1775 से 1782 में हुआ था वारेन हेस्टिंग्स के समय में जो है। उसके बाद द्वितीय आंग्ल मराठा युद्ध 1803 से 1806 ईस्वी में हुआ था, लॉर्ड वेलेजली के समय हुआ था। और तीसरा आंग्ल मराठा युद्ध जो है यहाँ जो दिया गया है वह अठारह सौ अठारह सौ सत्रह से लेकर अठारह सौ अठारह ईस्वी तक हुआ। उस समय जो है लॉर्ड हेस्टिंग्स कौन था गवर्नर? तो लॉर्ड हेस्टिंग्स था, लॉर्ड हेस्टिंग्स के समय हुआ था ये। तो यहाँ आपका लॉर्ड कॉर्नवालिस दिया गया है, तो ये जो है आपका गल सुमेलित नहीं है। बाकी हेक्टर मुनरो के समय बक्सर का युद्ध हुआ था, सही है आपका। उसके बाद लॉर्ड हेस्टिंग्स के समय आंग्ल नेपाल युद्ध भी हुआ था। लॉर्ड वेलेजली के समय चतुर्थ आंग्ल मैसूर हुआ था। ये सभी सही है। डी ऑप्शन जो आपका सुमेलित नहीं है। आगे बढ़ते हैं हम। निम्नलिखित युग्मों में कौन सही सुमेलित नहीं है? एक तरफ आपका विद्रोह दिया गया है, दूसरी तरफ वर्ष। तो यहाँ आप देख सकते हैं पाबना विद्रोह कब हुआ था? तो यह आपका अठारह सौ तिहत्तर में हुआ था, सही है यह। उसके बाद बी है दक्कन किसान विद्रोह, तो ये आपका अठारह सौ पचहत्तर में हुआ था, ये भी सही है। और सी है सन्यासी विद्रोह, तो ये आपका अठारह सौ चौरानवे दिया गया, ये गलत है। सन्यासी विद्रोह आपका ये सत्रह सौ तिरसठ से लेके अठारह सौ तक हुआ था। सन्यासी विद्रोह सत्रह सौ तिरसठ से लेकर अठारह सौ तक चला था, अठारह सौ ईस्वी तक। उसके बाद जो है आपका कोल विद्रोह आपका अठारह सौ सत्तर दिया गया है, ये भी जो है आपका गलत है। कोल विद्रोह अठारह सौ सत्तर नहीं, अठारह सौ इकतीस से यह अठारह सौ बत्तीस ईस्वी तक जो है कोल विद्रोह चला था। तो दोनों ही जो है ऑप्शन यहाँ सुमेलित नहीं है, सी और डी। आयोग ने जो है संशोधित उत्तर कुंजी में जो है इस प्रश्न को जो है मूल्यांकन से आपका बाहर कर दिया गया था, क्योंकि दो ऑप्शन जो है यहाँ गलत हैं। अगला क्वेश्चन आपका, निम्नलिखित में से किस समाज सुधारक ने 1826 के जूरी अधिनियम का घोर विरोध किया था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, राजा राममोहन राय ने। और अगला प्रश्न है आपका, निम्नलिखित में से किन स्थानों पर डचों ने अपने व्यापारिक अड्डे स्थापित किए थे? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, उपरोक्त सभी में। नागपट्टनम में उन्होंने सोलह सौ अंठावन ईस्वी में व्यापारिक केंद्र स्थापित किया था। चिनसुरा में जो है सोलह सौ तिरपन में, उसके बाद जो है मछ मछलीपट्टनम में सोलह सौ पाँच ईस्वी में, मछलीपट्टनम में कब स्थापित किया था? तो सोलह सौ पाँच में। सूरत में आपका सोलह सौ सोलह ईस्वी में, उसके बाद भरूच में जो है सोलह सौ उन्नीस ईस्वी में, आगरा में जो है सोलह सौ उन्नीस ईस्वी में आगरा में भी स्थापित किया था। कोचीन में जो है आपका सोलह सौ तिरसठ में, कोचीन में कब? तो सोलह सौ तिरसठ में। उसके बाद अहमदाबाद में सोलह सौ उन्नीस में और पटना में जो है सोलह सौ अड़तीस में। तो यहाँ सभी जो है सही है आपका कि आपसे पूछा गया निम्नलिखित स्थानों पर डचों ने अपने व्यापारिक अड्डे स्थापित किए थे, तो सभी जगह पर स्थापित किए थे। डी विकल्प जो है आपका सही होगा यहाँ।
नेक्स्ट है आपका स्वतंत्रता पूर्व भारत में निम्नलिखित में से किसने केंद्रीय विधानसभा में स्वराज दल का समर्थन किया था? तो इसका सही आंसर होगा option A M A Jinnah, Mohammad Ali Jinnah ने। आगे बढ़ते हैं आप। गोपाल कृष्ण गोखले ने किस वर्ष में भारत सेवक मंडल यानी कि सर्वेंट्स ऑफ इंडिया सोसाइटी की स्थापना की थी? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी 1905 में। 1905 में पूना में गोपाल कृष्ण गोखले ने भारत सेवक मंडल की स्थापना की थी। इसका उद्देश्य था भारत सेवा के लिए प्रचार तैयार करना और संवैधानिक तरीकों से भारतीय जनता के सच्चे हितों को प्रोत्साहन देना था। तो याद रखिएगा डेट जो है 1905 में। और ये भी पूछा जाता है कि सर्वेंट्स ऑफ इंडिया सोसाइटी की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? तो गोपाल कृष्ण गोखले के द्वारा की गई थी। हिंदी वाला भी जो याद रखिएगा, भारत सेवक मंडल कभी-कभी पूछ लिया जाता है, कभी-कभी सर्वेंट्स ऑफ इंडिया सोसाइटी। अगला आपका निम्नलिखित में से किस वर्ष बंगाल के मिदनापुर जिले में जातीय सरकार की स्थापना हुई थी? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी 1942 ईस्वी में। भारत छोड़ो आंदोलन की एक महत्वपूर्ण विशेषता जो है बलिया, तामलुक, तामलुक कहाँ है? तो मिदनापुर में है, और सतारा सहित देश के कई स्थानों पर समानांतर सरकारों की स्थापना हुई थी। और दिसंबर 1942 में बंगाल के मिदनापुर जिले में सतीश सावंत के नेतृत्व में गठित जातीय सरकार जो है सितंबर 1944 तक चली। और इस सरकार ने तूफान पीड़ितों के लिए सहायता कार्यक्रम प्रारंभ किए और स्कूलों का अनुदान दिए थे। धनी लोगों का अतिरिक्त धन गरीबों में बांटा था और एक सशस्त्र विद्युत वाहिनी का भी जो है गठन किया गया था। तो यहाँ आपसे जो है आपसे पूछा गया कि किस वर्ष बंगाल के मिदनापुर जिले में जातीय सरकार की स्थापना हुई थी? तो यह आपका 1942 में हुआ था। डी ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट आपका निम्नलिखित में से किस केस की समस्त संसार में चर्चा हुई और अभियुक्तों के समर्थन में Albert Einstein, H G Wells, Harold Laski तथा रूजवेल्ट ने सहानी सहानुभूतिपूर्ण टिप्पणी की थी? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी मेरठ षड्यंत्र मुकदमा। वर्ष उन्नीस सौ उनतीस से लेकर 33 के बीच हुए मेरठ षड्यंत्र मामले में 33 श्रमिक नेताओं पर राजद्रोह का मुकदमा चलाया गया था। इसकी समस्त संसार में चर्चा हुई और professor Einstein, H G Wells, Harold Laski और रोमा रोला तथा रूजवेल्ट ने इसकी आलोचना की थी। सी ऑप्शन जो है सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, किसने ईस्ट इंडिया कंपनी के बारे में यह टिप्पणी की कि कंपनी एक असंगति है परंतु यह उस व्यवस्था का भाग है जहां सब कुछ ही असंगत है? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा तो यहाँ जो है आपका जी बी मैकाले नहीं टी बी मैकाले होना चाहिए, टी बी मैकाले। आयोग ने जो है इस प्रश्न को संशोधित उत्तर कुंजी में जो है इसे डिलीट कर दिया था क्योंकि यहाँ टी बी मैकाले हुआ। टी बी मैकाले का पूरा नाम जो था थॉमस बेबिंगटन मैकाले था, तो यहाँ जो है आपका टी बी मैकाले हुआ तो जब वह आपका ये सही हो जाता। टी बी मैकाले याद रखिएगा यह कथन किसका है, तो टी बी मैकाले यानी कि थॉमस बेबिंगटन मैकाले का यह कथन है।
दोस्तों जो है आप यूपीपीएससी की फ्री मॉक टेस्ट जो है देना चाहते हैं तो अनअकैडमी पर जो है आपके लिए फ्री मॉक टेस्ट चैंपियनशिप जो है चलाया जा रहा है। आप वहां से इनरोल होकर जो है आप फ्री में मॉक टेस्ट जो है दे सकते हैं, कोई शुल्क नहीं है। ये आपका 9 सितंबर से जो है स्टार्ट हो गया है और 27 सितंबर तक जो है ये चलाया जाएगा, जिसमें जो आपको 8 लेसन्स जो हैं दिए जाएंगे, 2 टेस्ट जो है कराया जाएगा। तो यह बिल्कुल जो है आपका फ्री ऑफ कॉस्ट है। आप लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है, वहाँ से जो है ज्वाइन कर सकते हैं आप इस टेस्ट को। और कैसे ज्वाइन करना है उसका भी वीडियो जो है आपको लिंक में मिल जाएगा। आप अनअकैडमी पर जो है कैसे ज्वाइन हो सकते हैं तो आप देख सकते हैं। बिल्कुल ही जो है यह फ्री ऑफ कॉस्ट है। UPPSC prelims mock test championship, आप वहां से इनरोल होकर जो है फ्री में मॉक टेस्ट अपना दे सकते हैं। आप चाहे यूपीपीएससी की तैयारी कर रहे हो या यूपीएसआई या यूपी से रिलेटेड किसी भी भर्ती परीक्षा की तैयारी कर रहे हो तो आपके लिए फ्री में जो है मॉक टेस्ट अनअकैडमी पर जो है चलाया जा रहा है। और टेस्ट का जो है आपको फुल एनालिसिस भी मिलेगा, चाहे आपका पेपर फर्स्ट हो, जीएस का भी हो, चाहे सीसेट, सभी पेपर का जो है आपको फुल एनालिसिस भी कराया जाएगा। तो यह जो है आपका बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है, आप ज्वाइन कर सकते हैं अनअकैडमी। डिस्क्रिप्शन में जो है आपको लिंक दे दिया गया है। तो दोस्तों जो है अब यहाँ से आपका 2015 UPPCS प्री में जो है पूछे गए सभी प्रश्न जो है देखने को मिलेंगे। तो पहला इसमें है, ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने चाय के व्यापारिक एकाधिकार को खो दिया था कब? ऑप्शन आप देख सकते हैं यहाँ। तो इसका सही आंसर हो जाएगा 1833 के चार्टर एक्ट के द्वारा। सी ऑप्शन जो है सही हो जाएगा। 1833 के चार्टर अधिनियम के द्वारा कंपनी ने के व्यापारिक अधिकार पूर्णतः जो है समाप्त कर दिए गए। अब कंपनी का कार्य ब्रिटिश सरकार की ओर से मात्र भारत पर शासन करना रह गया था। तो सी विकल्प यहाँ सही हो जाएगा। नेक्स्ट आपका विवेकानंद ने शिकागो में आयोजित पार्लियामेंट ऑफ वर्ल्ड्स रिलीजन्स में भाग लिया था कब? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी अठारह सौ तिरानवे ईस्वी में। अठारह सौ तिरानवे ईस्वी में स्वामी विवेकानंद ने शिकागो में आयोजित पार्लियामेंट ऑफ वर्ल्ड्स रिलीजन्स में भाग लिया था। नेक्स्ट आपका 1905 में क्रांतिकारी संगठन अभिनव भारत संगठित किया गया था। तो यह आपका महाराष्ट्र में संगठित किया गया था। डी ऑप्शन सही हो जाएगा। बी डी सावरकर यानी कि विनायक दामोदर सावरकर द्वारा 1899 में स्थापित मित्र मेला ही 1905 में एक गुप्त सभा अभिनव भारत में परिवर्तित हो गया था और अभिनव भारत की शाखाएं महाराष्ट्र के अलावा कर्नाटक और मध्य प्रदेश में भी स्थापित की गई थीं। अगला प्रश्न है अब निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा सही सुमेलित है? तो यहाँ आप देख सकते हैं ऑप्शन बी जो दिया गया है कि Khalid bin Said Pakistan the formative phase. तो ये जो है पाकिस्तान द फॉर्मेटिव फेज के लेखक कौन थे? तो खालिद बिन सईद थे। ये जो है आपका सुमेलित है। बाकी आप देख सकते हैं ये जो दिया गया है कि W C Smith the Muslims of British India, तो ये जो है आपका गलत है। The Muslims of British India के लेखक कौन थे? तो पीटर हार्डी थे। कौन थे? तो पीटर हार्डी थे। उसके बाद जो है आपका सी दिया गया पीटर हार्डे खिलाफत टू पार्टीशन, तो खिलाफत टू पार्टीशन मोइन शकीर, इसके लेखक कौन है? तो मोइन शकीर हैं, तो ये भी जो है आपका गलत है। उसके बाद यहाँ डी है मोइन शकीर, दिया गया मॉडर्न इस्लाम इन इंडिया, तो modern in modern Islam in India W C Smith के द्वारा लिखा गया है। किसके द्वारा? तो यह डब्ल्यू सी स्मिथ के द्वारा लिखा गया है। तो केवल जो है आपका बी ऑप्शन जो है यहाँ सुमेलित है। अगला प्रश्न है, अब राजा जनता के लिए बने हैं, जनता राजा के लिए नहीं बनी है। राष्ट्रीय आंदोलन के दौरान निम्नलिखित में से किसने यह वक्तव्य दिया था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, दादा भाई नौरोजी ने। दादा भाई नौरोजी को जो है grand old man of India यानी कि भारत का वयोवृद्ध पुरुष के नाम से भी जाना जाता है। अगला क्वेश्चन आपका, बंकिम चंद्र चटर्जी के प्रसिद्ध उपन्यास आनंद मठ का कथानक आधारित है किस पर? तो इसका सही जो आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, सन्यासी विद्रोह पर। आनंद मठ बंकिम चंद्र चटर्जी द्वारा लिखित एक बंगाली उपन्यास है जो कि अठारह सौ बयासी ईस्वी में प्रकाशित हुआ था। यह उपन्यास अठारहवीं शताब्दी में बंगाल में हुए सन्यासी विद्रोह पर आधारित था। तो डी विकल्प आपका सही हो जाएगा। अगला आपका हाली पद्धति संबंधित थी किससे? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, बधुआ मजदूर से। हाली पद्धति व बधुआ मजदूर एवं बधुआ मजदूरी से संबंधित है। हाली पद्धति के अंतर्गत वारदोली क्षेत्र में कपिल राज जनजाति के लोगों को उच्च जातियों के यहाँ पुश्तैनी मजदूर के रूप में कार्य करना होता था। तो ये ऑप्शन जो है आपका सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है अब, निम्नलिखित में से कौन the problems of the Far East नामक पुस्तक के लेखक हैं? तो यहाँ बी विकल्प आपका सही हो जाएगा, Curzon. Problems for the Far East Japan Korea चीन नामक पुस्तक के लेखक जो है वह जॉर्ज एन कर्जन है। तो बी विकल्प आपका सही हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं। लंदन में आयोजित निम्नलिखित गोलमेज सम्मेलनों में से किसमें महात्मा गांधी उपस्थित थे? तो इसका सही आंसर हो जाएगा option B, second round table conference में जो है महात्मा गांधी उपस्थित हुए थे। और यह कब हुआ था? तो सात सितंबर से लेके एक दिसंबर 1931 के बीच जो है द्वितीय गोलमेज सम्मेलन आयोजित किया गया था। इसी में गांधी जी ने जो है भाग लिया था। अगला प्रश्न है अब आपका, निम्नलिखित में से किस अधिवेशन में कांग्रेस ने पहली बार भारतीय रियासतों के प्रति अपनी नीति घोषित की थी? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, नागपुर अधिवेशन में। आगे बढ़ते हैं। अखिल भारतीय किसान सभा के संस्थापक अध्यक्ष कौन थे? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, स्वामी सहजानंद सरस्वती। अखिल भारतीय किसान सभा की स्थापना जो हुई थी वह अप्रैल 1936 में भारत में अप्रैल 1936 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के लखनऊ अधिवेशन में की गई थी और स्वामी सहजानंद सरस्वती अखिल भारतीय किसान सभा के संस्थापक अध्यक्ष बनाए गए थे। तो बी ऑप्शन यहाँ सही हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित में से किसे भारत में स्थानीय स्वायत्त शासन का जनक कहा जाता है? कई बार यह यूपीपीएससी में जो है पूछा गया है, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है यह। तो इसका सही आंसर हो जाएगा option D, Lord Ripon. Lord Ripon के कार्यकाल में जो है स्थानीय स्वायत्त प्रस्ताव अठारह सौ बयासी ईस्वी से जो है भारत में आधुनिक स्थानीय स्वशासन का प्रारंभ माना जाता है और लॉर्ड रिपन को स्थानीय स्वशासन का पिता या जनक भी कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित में से कौन सही सुमेलित नहीं है? तो यहाँ आप देख सकते हैं, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, यहाँ एम ए जिन्ना खिलाफत आंदोलन जो है ये आपका सुमेलित नहीं है। खिलाफत आंदोलन प्रारंभ करने के लिए गठित खिलाफत कमेटी में शौकत अली, अली बंधु थे, शौकत अली, उसके बाद जो है मोहम्मद अली, मोहम्मद अली, अबुल कलाम आज़ाद, हकीम अजमल खान, हसरत मोहानी तथा डॉक्टर अंसारी शामिल थे। तो यहाँ जो है आपका डी ऑप्शन सुमेलित नहीं है। बाकी मोतीलाल नेहरू ने जो है नेहरू रिपोर्ट प्रस्तुत किया था 1928 में। एम के गांधी चंपारण आंदोलन 1917 आपको पता होगा। सुभाष चंद्र बोस फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना 1939, ये सो आपका सही है। डी विकल्प जो है आपका सुमेलित नहीं है। अगला प्रश्न है आपका, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के पहले अध्यक्ष कौन थे? तो इसका सही आंसर हो जाएगा option C, W C Banerjee, यानी कि व्योमेश चंद्र बनर्जी। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के पहले अध्यक्ष जो थे वह डब्ल्यू सी बनर्जी यानी कि व्योमेश चंद्र बनर्जी थे। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का पहला अधिवेशन जो हुआ था अठारह सौ पचासी में बम्बई में हुआ था। कहाँ पर? तो गोकुलदास तेजपाल संस्कृत महाविद्यालय में आयोजित किया गया था। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसने Indian society of oriental art की स्थापना की थी? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, अवनींद्रनाथ टैगोर ने। कब किया था? तो 1907 ईस्वी में, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन आप देखते हैं, निम्नलिखित युग्मों में से कौन सही सुमेलित नहीं है? तो यहाँ आप देख सकते हैं डी ऑप्शन काकोरी, सॉरी काकोरी षड्यंत्र प्रकरण यानी कि काका सॉरी काकोरी षड्यंत्र कांड जो है आपका 1924 नहीं होगा, यह 9 अगस्त 1925 को हुआ था। कब हुआ था? तो 9 अगस्त 1925 को काकोरी कांड हुआ था। ये आपका जो है सुमेलित नहीं है। बाकी हावड़ा षड्यंत्र का प्रकरण यह 1910 में हुआ था। विक्टोरिया षड्यंत्र प्रकरण यह आपका 1914 में हुआ था। लाहौर षड्यंत्र प्रकरण यह आपका 1916 से 1930 में हुआ था। तो डी ऑप्शन जो है आपका सुमेलित नहीं है। अगला क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित युगों में से कौन सही सुमेलित नहीं है? तो यहाँ आप देख सकते हैं कि पहला दिया गया है एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल की स्थापना सत्रह सौ चौरासी में हुआ था, सही है आपका विलियम जोन्स के द्वारा। और बी है एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बॉम्बे इसकी स्थापना 1804 ईस्वी में हुई थी, ये भी आपका सही है। सी दिया गया है Royal Asiatic Society of Great Britain, इसकी स्थापना 1823 दिया, सॉरी 1813 दिया गया है, जबकि 1823 में हुआ था। Royal Asiatic Society of Great Britain की स्थापना कब हुई थी? तो 1823 में हुआ था। यहाँ आपका दिया गया 1813, ये गलत है। और डी जो है आपका दिया गया है Land Holder Society of Bengal की स्थापना 1844, तो ये भी जो है आपका गलत है। Land holder society of Bengal की स्थापना कब हुआ था? तो यह 1838 ईस्वी में हुआ था। तो यहाँ आपसे पूछा गया कौन सही सुमेलित नहीं है, तो दोनों ही जो है आपका सही सुमेलित नहीं, सी और डी। सही ऑप्शन क्या होगा? सी डी जो है दोनों सही होगा यहाँ। अब यहाँ से जो है वर्ष 2014 में UPPCS प्री एग्जाम में पूछे गए प्रश्न देखने को मिलेंगे। तो इसमें पहला आपका बंगाल के विभाजन के समय बंगाल का लेफ्टिनेंट गवर्नर कौन था? तो इसका सही जो आंसर हो जाएगा option A sir sir Andrews Fraser, A option जो है सही हो जाएगा यहाँ। अगला क्वेश्चन है अब आपका, ब्रिटिश पत्रकार एच डब्ल्यू नेविनसन जुड़े थे, तो यह स्वदेशी आंदोलन से जुड़े हुए थे, सी ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है अब, जलियांवाला बाग नरसंहार पर कांग्रेस जांच समिति की रिपोर्ट के प्रारूप लिखने का कार्य सौंपा गया था किसको? तो यह महात्मा गांधी को सौंपा गया था, बी ऑप्शन सही हो जाएगा। जलियांवाला बाग हत्याकांड कब हुआ था? तो तेरह अप्रैल तेरह अप्रैल 1919 को हुआ था। और इसमें जो है कांग्रेस जांच समिति की रिपोर्ट के प्रारूप को लिखने का कार्य महात्मा गांधी को सौंपा गया था, तो बी ऑप्शन जो है आपका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है आपका, महात्मा गांधी के साथ निम्न मुसलमानों में से किसने बाल गंगाधर तिलक की अर्थी उठाई थी? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए शौकत अली ने। बाल गंगाधर तिलक की मृत्यु जो है वो आपका 1 अगस्त 1920 को हुई थी। उसके बाद जो है मृत्यु के बाद उनकी अर्थी को महात्मा गांधी के साथ मौलाना शौकत अली तथा डॉक्टर सैफुद्दीन किचलू ने उठाया था और मौलाना हसरत मोहानी ने उस समय शोक गीत को पढ़ा था। अगला क्वेश्चन आपका, इंडियन ओपिनियन पत्रिका के प्रथम संपादक कौन थे? तो इसका सही आंसर हो जाएगा option D Mansukh Lal Nazar. Indian Opinion Mahatma Gandhi द्वारा दक्षिण अफ्रीका से वर्ष 1903 में प्रारंभ की गई थी और जिसके प्रथम संपादक थे मनसुख लाल नज़र और जो नटाल कांग्रेस के सचिव भी थे। यह पत्रिका गुजराती, हिंदी, तमिल और अंग्रेजी में प्रकाशित होती थी। तो यहाँ जो है याद रखिएगा, इंडियन ओपिनियन पत्रिका के प्रथम संपादक कौन थे? तो वह मनसुख लाल नज़र थे। अगला प्रश्न है, दादा भाई नौरोजी के विषय में निम्नलिखित में से कौन सा एक कथन असत्य है? तो यहाँ आप देख सकते हैं कि डी ऑप्शन लिखा गया है कि उन्होंने चार बार भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की अध्यक्षता की थी, तो ये जो है आपका गलत है। उन्होंने तीन बार जो है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की अध्यक्षता की है।
कब? तो अट्ठारह सौ छियासी में एक बार, उसके बाद जो है अट्ठारह सौ तिरानवे में, फिर जो है आपका 1906 में। तो कुल तीन बार जो है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की अध्यक्षता जो है दादा भाई नौरोजी ने की है। डी ऑप्शन जो है आपका सही नहीं। बाकी यहाँ ये जो दिया गया कि वह पहले भारतीय थे जो एल्फिंस्टन कॉलेज बम्बई में गणित एवं भौतिकी के प्रोफेसर नियुक्त हुए थे, तो ये जो है आपका सही है। उन्होंने अट्ठारह सौ बानवे से लेके अट्ठारह सौ पंचानवे ईस्वी तक ये जो है उदारवादी दल से ब्रिटिश पार्लियामेंट के सदस्य रहे थे, तो ये भी सही है आपका। और सी है, उन्होंने एक गुजराती पत्रिका राष्ट्र गुप्तार का प्रारंभ किया था, तो ये भी जो है आपका सही है। अगला क्वेश्चन आप देखते हैं, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अंतिम अधिवेशन जिसमें बाल गंगाधर तिलक ने भाग लिया था, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी अमृतसर अधिवेशन 1919 में। और अगला क्वेश्चन है अब आपका कि महात्मा गांधी ने अपनी निम्न पुस्तकों में से किसमें ब्रिटिश पार्लियामेंट को बांझ और बेस्या कहा है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी हिंद स्वराज में। महात्मा गांधी ने अपनी पुस्तक हिंद स्वराज में ब्रिटिश पार्लियामेंट को बांझ और वेश्या कहा है। महात्मा गांधी द्वारा यह पुस्तक मूलतः गुजराती भाषा में 1909 ईस्वी में जो है लिखी गई थी और महात्मा गांधी द्वारा यह टिप्पणी ब्रिटिश पार्लियामेंट की कार्यप्रणाली पर की गई थी। आगे बढ़ते हैं, भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन से संबंधित निम्नलिखित घटनाओं पर विचार कीजिए और नीचे दिए गए कोड से घटनाओं का सही कालानुक्रम पता कीजिए। पहला दिया गया है बीजी तिलक का निधन, दूसरा है आपका एक अधिनियम के रूप में रॉलेट विधेयक का पास होना, तीसरा जलियांवाला बाग नरसंहार, चौथा है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अमृतसर अधिवेशन 1919। तो चलिए देखते हैं बीजी तिलक का निधन कब हुआ था? तो 1 अगस्त 1920 को, 1 अगस्त 1920 को बाल गंगाधर तिलक का निधन हो गया था। दूसरा जो दिया गया है कि एक अधिनियम के रूप में रॉलेट विधेयक का पास होना, तो यह जो है आपका 1919 में, 1919 में पास हुआ था। तीसरा है जलियांवाला बाग नरसंहार, तो यह आपका 13 अप्रैल 1919, 13 अप्रैल, ये आपका अप्रैल होगा 1919, और एक अधिनियम के रूप में रॉलेट विधेयक का पास होना यह आपका मार्च में पास हुआ था। उसी के विरोध में जो है जलिया में एक सभा बुलाई गई थी, जो कि जलियांवाला बाग नरसंहार हुआ अप्रैल 1919 में। फिर चौथा है आपका भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अमृतसर अधिवेशन 1919, तो यह आपका दिसंबर में हुआ था अधिवेशन 1919 में। कब हुआ था? तो यह दिसंबर 1919 में हुआ था। तो क्रम से यदि देखा जाएगा तो यहाँ आपका पहले हो जाएगा दो, फिर जो है तीन हो जाएगा, फिर हो जाएगा चार, लास्ट में हो जाएगा आपका बीजी तिलक का निधन एक, दो तीन चार एक, यानी कि आपका ए विकल्प जो है सही हो जाएगा यहाँ।
आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? तो यहाँ आपको बताना है कौन सा सुमेलित नहीं है। तो डी ऑप्शन जो है यहाँ आप देख सकते हैं, फ्रैंक मोरेस लिखा हुआ है, India from Curzon to Nehru and after, ये जो है आपका सुमेलित नहीं है। India from Curzon to Nehru and after नामक पुस्तक के लेखक जो हैं वह दुर्गादास हैं। कौन है? तो दुर्गादास। बाकी जो है सभी सुमेलित हैं यहाँ, S C Bose, Indian struggle, Dada Bhai Naoroji द्वारा poverty and and British rule in India लिखा गया है। राजेंद्र प्रसाद की पुस्तक का नाम है इंडिया डिवाइडेड, और यहाँ जो है India from Curzon to Nehru and after यह दुर्गादास द्वारा लिखा गया है, ना कि फ्रैंक मोरिस द्वारा। तो डी ऑप्शन सुमेलित नहीं है। आगे बढ़ते हैं, बीजी तिलक को सजा के पश्चात निम्नलिखित में से किसने दया की वकालत की थी और कहा था कि संस्कृत के एक विद्वान के रूप में तिलक में मेरी दिलचस्पी है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी सही होगा यहाँ, मैक्स मूलर ने। और अगला क्वेश्चन है आपका, कांग्रेस के मंच से भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के किस अधिवेशन में प्रथम बार स्वराज शब्द व्यक्त किया गया था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, कलकत्ता अधिवेशन 1906 में। कांग्रेस के मंच से भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के कलकत्ता अधिवेशन 1906 में प्रथम बार स्वराज शब्द का बाल गंगाधर तिलक द्वारा यह व्यक्त किया गया था और दादा भाई नौरोजी ने स्वराज शब्द की व्याख्या करते हुए इसे कलकत्ता अधिवेशन 1906 में ही भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का लक्ष्य बताया था। तो बी विकल्प जो है आपका सही हो जाएगा है। अगला क्वेश्चन है, the man who divided India पुस्तक के लेखक कौन थे? तो इसका सही आंसर होगा option C, Rafiq Zakaria. The man who divided India नामक पुस्तक के लेखक रफ़ीक जकारिया थे। सी ऑप्शन सही हो जाएगा। और अगला प्रश्न है, अपनी फांसी के अपनी फांसी से पूर्व निम्नलिखित क्रांतिकारियों में से किस एक ने पीने हेतु दिए गए दूध को अस्वीकार कर दिया और कहा अब मैं केवल अपनी माँ का दूध लूँगा? तो इसका सही आंसर होगा option C, Ram Prasad Bismil. C option जो है यहाँ सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित में से किसने गांधी इरविन समझौते में महात्मा गांधी को लाभ को महात्मा गांधी के लाभ को सांत्वना पुरस्कार कहा था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा option B, Alan Campbell Johnson ने। इरविन के जीवनीकार थे एलन कैंपबेल जॉनसन ने गांधी इरविन समझौते में महात्मा गांधी के लाभों को सांत्वना पुरस्कार और इरविन के एकमात्र आत्मसमर्पण के रूप में बातचीत के लिए सहमत होने को कहा था। बी विकल्प जो है यहाँ सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है अब आपका, सूची वन को सूची टू के साथ मिलान करना है और कूट के माध्यम से बताना है कि कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा यहाँ। तो चलिए देखते हैं, विनोबा भावे का संबंध हो जाएगा व्यक्तिक सत्याग्रह थे, व्यक्तिक सत्याग्रह थे, तो ए का हो जाएगा आपका दूसरा।
उसके बाद बी हो जाएगा बीजी तिलक। बीजी तिलक का संबंध होगा होम रूल आंदोलन से, तो बी का हो जाएगा पहला। सी है अरुणा आसफ अली का संबंध हो जाएगा भारत छोड़ो आंदोलन से, सी का चौथा हो जाएगा। सरोजनी नायडू का संबंध हो जाएगा धरसना रेड से, डी का हो जाएगा तीसरा। दो एक चार तीन जिस ऑप्शन में होगा, यानी कि आपका ए विकल्प जो है सही हो जाएगा यहाँ। अगला प्रश्न आपका, नीचे दिए गए कोड का उपयोग करते हुए निम्नलिखित घटनाओं को सही कालानुक्रम से निर्दिष्ट कीजिए। पहला आपका है रॉलेट एक्ट के विरुद्ध सत्याग्रह, दूसरा चंपारण सत्याग्रह, तीसरा खेड़ा किसान आंदोलन और चौथा है आपका अहमदाबाद मिल हड़ताल। तो आपको कोड के माध्यम से बताना है कि कौन सा ऑप्शन जो है सही हो जाएगा। तो चलिए जो है देखते हैं। तो सबसे पहले ये सभी घटनाएँ जो है आपको पता होगा कि महात्मा गांधी के भारत वापस लौटने के बाद यानी कि 1915 के बाद 1915 के बाद की जो है घटनाएँ दी गई हैं इसमें। तो सबसे पहले जो है आपका जबरन नील की खेती के विरोध में चंपारण सत्याग्रह आपका शुरू हुआ था 1917 में, 1917 में शुरू हुआ था। उसके बाद वर्ष 1918 में अहमदाबाद मिल में मालिकों और मजदूरों के प्लेग बोनस विवाद के चलते अहमदाबाद मिल हड़ताल हुआ था 1918 ईस्वी में। उसके बाद जो है आपका किसानों से फसल बर्बादी के बाद लगान वसूलने के विरोध में खेड़ा सत्याग्रह हुआ था आपका, तो ये भी जो है आपका 1918 में हुआ था, लेकिन अहमदाबाद मिल हड़ताल के बाद ये हुआ था। उसके बाद जो है रॉलेट एक्ट के विरुद्ध सत्याग्रह आपका हुआ था 1919 में, 1919 में हुआ था। तो क्रम से यदि देखा जाए तो आपका यहाँ सबसे पहले हो जाएगा दो, फिर जो हो जाएगा चार, फिर जो हो जाएगा अहमदाबाद मिल हड़ताल के बाद खेड़ा हो जाएगा तीन, फिर जो है आपका लास्ट में हो जाएगा रॉलेट एक्ट के विरुद्ध सत्याग्रह 1919। दो चार तीन एक, यानी आपका ए ऑप्शन जो है सही होगा यहाँ। अगला आपका सर थॉमस मुनरो किन वर्षों के मद्रास, किन वर्षों में मद्रास के गवर्नर रहे? तो यह जो है आपका 2016 प्री में जो है पूछे गए प्रश्न है, यहाँ से आप देखने को मिलेंगे। तो इसका सही जो आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए 1820 से 1827 ईस्वी तक। सर थॉमस मुनरो 1820 से 1827 ईस्वी तक मद्रास के गवर्नर रहे। तो यहाँ जो है आपका ए ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपका, खिलाफत आंदोलन के प्रमुख नेता निम्नलिखित में से कौन थे? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए मोहम्मद मौलाना मोहम्मद अली और शौकत अली, अलू बं, अली बंधु के नाम से भी जो है ये जाने जाते हैं। तो ये ऑप्शन जो है सही हो जाएगा यहाँ। नेक्स्ट है आपका देवबंद आंदोलन आंदोलन यूपी संयुक्त प्रांत में किस वर्ष में आरंभ हुआ था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी अट्ठारह सौ छियासठ। देवबंद आंदोलन की शुरुआत मौलाना हुसैन अहमद किसके द्वारा? तो मौलाना हुसैन अहमद के द्वारा हुसैन अहमद एवं अन्य लोगों के द्वारा अठारह सौ छाछठ ईस्वी में देवबंद यूपी संयुक्त प्रांत में दारुल उलूम की स्थापना के साथ हुई थी आपका। तो डी ऑप्शन सही हो जाएगा यहाँ। अगला क्वेश्चन है, मोतीलाल नेहरू और सी आर दास द्वारा 1923 ईस्वी में गठित पार्टी का नाम क्या था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, सी सही होगा यहाँ, स्वराज पार्टी। असहयोग आंदोलन की असफलता के बाद स्वराज पार्टी का गठन हुआ था आपका 1923 ईस्वी में सी आर दास और मोतीलाल नेहरू के द्वारा, और सी आर दास इसके अध्यक्ष तथा मोतीलाल नेहरू इसके महासचिव थे। और स्वराज पार्टी ने अपने अपने को जो है कांग्रेस के अभिन्न हिस्से के रूप में जो है प्रचारित किया था। आगे बढ़ते हैं, लॉर्ड डलहौजी की विलय नीति का प्रथम शिकार निम्नलिखित में से कौन हुआ था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी सतारा। लॉर्ड डलहौजी के व्यपगत सिद्धांत के अंतर्गत जो है विलय किए गए प्रदेश जो था आपका सतारा सबसे पहले विलय किया गया था 1848 में। उसके बाद जो है आपका जैतपुर एवं संभलपुर, जैतपुर एवं संभलपुर को अठारह सौ उनचास में जो है विलय किया गया था। उसके बाद जो है आपका बघाट का विलय किया गया था 1850 में। ये क्रम जो है पूछा जाता है, याद रखिएगा। बघाट का विलय कब किया गया था? तो 1850 में। फिर जो है उदयपुर का विलय किया गया था, किसका? फिर जो है उदयपुर का विलय किया गया था आपका अठारह सौ बावन में। उदयपुर का विलय अठारह सौ बावन में हुआ था। फिर झांसी का जो है विलय ये आपका अठारह सौ तिरपन में हुआ था। झांसी का विलय कब हुआ था? अठारह सौ तिरपन में। फिर जो है नागपुर का विलय, नागपुर का विलय आपका अठारह सौ चौवन में। उसके बाद जो है करौली का विलय अठारह सौ पचपन में। करौली का विलय कब हुआ था? तो 1855 में। ये याद रखिएगा आपका, सबसे पहला यहाँ पूछा गया है तो वह है सतारा 1848 में। क्रम लगाने के लिए भी पूछा जाता है तो उसे भी आप लोग याद रखिएगा। अगला आपका सूची वन को सूची टू के साथ मिलान करना है और कोड के माध्यम से बताना है कि कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा यहाँ। तो चलिए जो है देखते हैं। सबसे पहला आपका प्रथम कर्नाटक युद्ध, यह एक्सला चैपल की संधि से अंत हुआ था। ए का हो जाएगा चौथा। उसका बी है आपका तृतीय कर्नाटक युद्ध, तो यह पेरिस की संधि से अंत हुआ था तृतीय कर्नाटक युद्ध का। तो बी का हो जाएगा पहला। सी है द्वितीय कर्नाटक युद्ध, तो यह आपका अनिर्णायक युद्ध रहा। सी का हो जाएगा तीसरा। और डी है आपका प्रथम मैसूर युद्ध, यह ब्रिटिश की हार हुई थी इसमें, तो डी का हो जाएगा दूसरा। चार एक दो तीन, चार एक तीन दो, सॉरी चार एक तीन दो यहाँ होगा, तो चार एक तीन दो आप देख सकते हैं विकल्प सी जो है सही हो जाएगा यहाँ। अगला क्वेश्चन आपका, पश्चिमी भारत के डी के कर्वे का नाम निम्नलिखित में से किस संदर्भ में आता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका यहाँ स्त्री शिक्षा में भी आता है और विधवा पुनर्विवाह दोनों ही में जो है आता है डी के कर्वे का नाम। तो सी और डी दोनों ही ऑप्शन जो है यहाँ सही होना चाहिए। सी और डी दोनों ऑप्शन जो है सही होना चाहिए।
डी के कर्वे जो है प्रसिद्ध समाज सुधारक थे। उन्होंने विधवा विवाह एवं महिला शिक्षा के क्षेत्र में महत्वपूर्ण योगदान दिया। इन्होंने रानाडे के साथ विधवा पुनर्विवाह आंदोलन का संचालन किया और विधवाओं को शिक्षा देने के लिए विधवा आश्रम संघ की भी स्थापना की थी। और इस आश्रम का उद्देश्य विधवाओं को शिक्षिकाओं, परिचारिकाओं अथवा दाइयों के रूप में प्रशिक्षित करके आत्मनिर्भर बनाना था। और इनका पूरा नाम क्या था? तो धोधो केशव कर्वे। डी के कर्वे का पूरा नाम था धोधो केशव कर्वे। ये विधवा पुनर्विवाह संघ के सचिव भी थे। इन्होंने वर्ष 1916 में 1916 में बम्बई में प्रथम महिला विश्वविद्यालय की स्थापना भी की थी। तो यहाँ जो है आपका सी और डी दोनों ही ऑप्शन जो है सही है। अगला आपका अंग्रेजों के विरुद्ध खान अब्दुल गफ्फार खान द्वारा प्रारंभ किए गए आंदोलन का नाम क्या था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए लाल कुर्ती यानी कि रेड शर्ट। अगला क्वेश्चन है आपका कि निम्नलिखित में से किसके विरोध में रविंद्रनाथ टैगोर ने अपनी नाइटहुड का परित्याग कर दिया था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी जलियांवाला बाग नरसंहार में। तेरह अप्रैल 1919 को जलियांवाला बाग नरसंहार की हृदय विदारक घटना के बाद रविंद्रनाथ टैगोर ने ब्रिटिश सरकार द्वारा प्रदान की गई नाइटहुड की उपाधि लौटा दी थी और टैगोर ने कहा था, समय आ गया है जब सम्मान के तमगे अपमान के बेतुके संदर्भ में हमारे कलंक को सुस्पष्ट कर देते हैं। तो यहाँ जो है आपका बी ऑप्शन सही हो जाएगा। और नेक्स्ट है आपका, तो यहाँ से जो है आप 2015 री एग्जाम में जो है पूछे गए प्रश्न। तो पहला है इसमें कि दक्षिण भारत के पोलीगार कौन थे? तो यह थे आपका क्षेत्रीय प्रशासकीय और सैन्य नियंत्रक। सी ऑप्शन जो है सही हो जाएगा। पोलीगार एक सामंतवादी उपाधि थी जो कि दक्षिण भारत के नायक शासकों द्वारा सोलहवीं से अठारहवीं शताब्दी के दौरान नियुक्त किए गए क्षेत्रीय प्रशासकीय एवं सैन्य नियंत्रकों के एक वर्ग को प्रदान की गई थी। तो सी विकल्प सही हो जाएगा यहाँ। अगला है आपका सोमेंद्र नाथ टैगोर द्वारा स्थापित दल का नाम क्या है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी क्रांतिकारी साम्यवादी दल। क्रांतिकारी साम्यवादी दल की स्थापना 1934 में सोमेंद्र नाथ टैगोर के द्वारा की गई थी और यह पार्टी जो है भारतीय साम्यवादी दल यानी कि सीपीआई से टूटकर बनी थी। अगला है आपका निम्न में से किस अधिवेशन के लिए कांग्रेस ने पहली बार एक महिला को अध्यक्ष चुना था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए कलकत्ता अधिवेशन 1917 में। कांग्रेस के बत्तीसवें अधिवेशन का आयोजन 26 से 29 दिसंबर 1917 के मध्य कलकत्ता में हुआ था। इसमें एनी बेसेंट को कांग्रेस का प्रथम महिला अध्यक्ष चुना गया था। तो ये ये पूछा भी जाता है कि कांग्रेस किस अधिवेशन के लिए कांग्रेस ने पहली बार एक महिला का अध्यक्ष चुना गया या पहली बार किस महिला को जो है कांग्रेस का अध्यक्ष चुना गया था? तो एनी बेसेंट को चुना गया था उन कलकत्ता अधिवेशन 1917 में। और पूछा जाए यदि कि किस सबसे पहले भारतीय महिला, किस भारतीय महिला को अध्यक्ष चुना गया था, तो वह थी सरोजिनी नायडू।
सरोजनी नायडू को 1925 में कांग्रेस का अध्यक्ष चुना गया था कानपुर अधिवेशन में, 1925 होगा यहाँ। तो यदि पूछा प्रथम भारतीय महिला जो कि कांग्रेस की अध्यक्ष चुनी गई तो वह सरोजनी नायडू होंगी, और प्रथम महिला पूछा जाएगा तो वह हो जाएंगी एनी बेसेंट। अगला क्वेश्चन है आपका, लखनऊ में अठारह सौ सत्तावन के स्वतंत्रता संग्राम का नेतृत्व किसने किया था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी हजरत महल। बेगम हजरत महल ने जो है लखनऊ में अठारह सौ सत्तावन के स्वतंत्रता संग्राम का नेतृत्व किया था। सी ऑप्शन जो है सही हो जाएगा यहाँ। नेक्स्ट आपका, लोकहितवादी उपनाम से किसे जाना जाता था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए गोपाल हरि देशमुख को। गोपाल हरि देशमुख महाराष्ट्र के एक समाज सुधारक थे। देशमुख ने साप्ताहिक पत्रिका प्रभाकर में लोकहितवादी उपनाम से महाराष्ट्र में समाज सुधार पर आलेख लिखे थे। ये ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला है आपका, कामागाटा मारू क्या था? तो यह एक जहाज था। कामागाटा मारू भाप शक्ति से चलने वाला एक जापानी समुद्री जहाज था। पंजाब के 376 यात्रियों को लेकर यह जहाज वर्ष 1914, पूछा भी जाता है कामागाटा मारू प्रकरण कब हुआ था, तो यह आपका वर्ष 1914 में हांगकांग से कनाडा के लिए रवाना हुआ था, लेकिन तब कनाडा में एशियाई मूल के प्रवासियों से संबंधित कड़े कानूनों के कारण उन्हें कनाडा में प्रवेश की अनुमति नहीं दी गई थी। तो याद रखिएगा सन कामागाटा मारू प्रकरण 1914 में हुआ था और कामागाटा मारू क्या था, तो एक जहाज था, जापानी जहाज था। अगला आपका 1946 के कैबिनेट मिशन का नेतृत्व किया गया था किसके द्वारा? तो इसका सही आंसर हो जाएगा option A sir Pethick Lawrence के द्वारा। 1946 में लॉर्ड पेंथिक लॉरेंस ने हाउस ऑफ लॉर्ड्स में घोषणा की कि मंत्रिमंडल का शिष्टमंडल, जिसमें वह स्वयं sir Stafford Cripps, A V Alexander होंगे और भारत जाएगा ताकि वायसराय की सहायता से भारतीय नेताओं से राजनैतिक मामलों पर बातचीत कर सके। तो ये विकल्प जो है आपका सही हो जाएगा, कैबिनेट मिशन याद रखिएगा 1946। अगला आपका 1924 का बंगाल का तारकेश्वर आंदोलन निम्नलिखित में से किसके विरुद्ध था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए मंदिरों में भ्रष्टाचार के विरुद्ध। अगला प्रश्न है अब, वर्ष उन्नीस सौ उनतीस में जारी किए गए दीपावली घोषणा पत्र का संबंध था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी डोमिनियन स्टेट से। 31 अक्टूबर उन्नीस सौ उनतीस को तत्कालीन गवर्नर जनरल लॉर्ड इरविन द्वारा जारी किए गए दीपावली घोषणा पत्र का संबंध भारत को डोमिनियन स्टेट्स करने से था। तो बी विकल्प जो है सही हो जाएगा यहाँ। अगला प्रश्न है अब, गांधी जी को वन मैन बाउंड्री फोर्स कहकर किसने संबोधित किया था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी लॉर्ड माउंटबेटन ने। माउंटबेटन ने गांधी जी को वन मैन बाउंड्री फोर्स की उपाधि प्रदान की थी तथा कहा था उन्होंने कि जो काम पचास हजार हथियारबंद सिपाही नहीं कर सकते थे वह काम गांधी जी ने अकेले कर दिखाया है। तो सी विकल्प जो है यहाँ सही हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन आपका, काकोरी केस के अभियुक्तों के बचाव हेतु किसकी अध्यक्षता में एक समिति का गठन हुआ था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा option B, Govind Ballabh Pant. Hindustan Republican Association यानी कि एचआरए के संस्थापक सदस्यों में से एक तथा काकोरी कांड में आजीवन कारावास से दंडित श्री योगेश चंद्र चटर्जी ने अपनी आत्मकथा इन सर्च ऑफ फ्रीडम में स्पष्ट लिखा है कि पंडित मोतीलाल नेहरू ने पंडित गोविंद बल्लभ पंत के नेतृत्व में काकोरी कांड बचाव समिति का गठन किया था। तो बी ऑप्शन जो है सही हो जाएगा। कहीं कहीं जो है आपका मोतीलाल नेहरू भी दिया रहेगा, जब ऑप्शन में गोविंद बल्लभ पंत रहे तो बी ऑप्शन जो है सही हो जाएगा यहाँ। अगला आपका भारतीय स्वाधीनता विधेयक को राजकीय स्वीकृति प्राप्त हुई थी, तो यह 18 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को प्राप्त हुआ था। ये ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित में से किसने भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के कराची अधिवेशन जो कि 1931 में हुआ था को महात्मा गांधी की लोकप्रियता और सम्मान की पराकाष्ठा माना है? तो यह होगा S C Bose. A option जो है सही हो जाएगा। यानी कि सुभाष चंद्र बोस ने भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के कराची अधिवेशन 1931 को महात्मा गांधी की लोकप्रियता और सम्मान की पराकाष्ठा माना, तो ये ऑप्शन जो है सही हुआ। अगला क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित में से किसने उन्नीस सौ सैंतालीस के कांग्रेस कमेटी की बैठक द्वारा विभाजन के प्रस्ताव को पारित होने को राष्ट्रवाद का संप्रदायवाद के पक्ष में समर्पण के रूप में लिया है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा option A, doctor Kitchlew. Doctor Saifuddin Kitchlew ने वर्ष उन्नीस सौ सैंतालीस में कांग्रेस कमेटी की बैठक द्वारा विभाजन के प्रस्ताव के पारित होने को राष्ट्रवाद का संप्रदायवाद के पक्ष में समर्पण के रूप में लिया और पंजाब प्रांतीय कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष डॉक्टर सैफुद्दीन किचलू विभाजन के प्रबल विरोधी थे और भारत की स्वतंत्रता के बाद इन्होंने स्वयं को कांग्रेस पार्टी से पृथक कर लिया और भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी से जुड़े, यानी कि सीपीआई से ये बाद में जुड़ गए थे डॉक्टर डॉक्टर सैफुद्दीन किचलू। अगला क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित में से कौन एक सही सुमेलित नहीं है? तो यहाँ जो है आप देख सकते हैं ऑप्शन ए लिखा है Bhagat Singh the Indian sociologist, ये जो है आपका सुमेलित नहीं है। श्यामजी कृष्ण वर्मा भारतीय क्रांतिकारी अधिवक्ता एवं पत्रकार थे जिन्होंने लंदन में द इंडियन सोशियोलॉजिस्ट नामक जो है प्रकाशन की स्थापना की थी। तो यहाँ आपका ए ऑप्शन जो है सुमेलित नहीं है। बाकी सचिन नाथ सान्याल बंदी जीवन सही है, लाला राम शरण दास ये दी ड्रीमलैंड, उसके बाद Bhagwati Charan Vohra the philosophy of Bam, ये जो है सही है आपका। ये ऑप्शन जो है आपका सुमेलित नहीं है। द इंडियन सोशियोलॉजिस्ट यह श्यामजी कृष्ण वर्मा द्वारा जो है प्रकाशित किया गया था। अगला क्वेश्चन आपका, नई दिल्ली में उन्नीस सौ सैंतालीस में आयोजित अखिल भारतीय कांग्रेस समिति की बैठक में निम्नलिखित में से किसने विभाजन के प्रस्ताव का समर्थन किया था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, अबुल कलाम आज़ाद ने। तीन जुलाई सॉरी तीन जून उन्नीस सौ सैंतालीस की विभाजन योजना की पुष्टि के लिए अखिल भारतीय कांग्रेस समिति ने 14 जून उन्नीस सौ सैंतालीस को हुई बैठक में गोविंद बल्लभ पंत ने भारत विभाजन का प्रस्ताव प्रस्तुत किया और मौलाना अबुल कलाम आज़ाद ने उसका समर्थन किया था। तो डी विकल्प जो है सही हो जाएगा यहाँ। अब यहाँ से जो है आपका वर्ष दो हज़ार तेरह UPPCS प्री में पूछे गए जो है प्रश्न देखने को मिलेंगे। तो इसमें पहला है आपका, निम्नलिखित में से किस आंदोलन के साथ अरुणा आसफ अली जुड़ी हुई थी? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, भारत छोड़ो आंदोलन से। अगला क्वेश्चन है अब आपका, सूची वन को सूची टू के साथ मिलान करना है और कोड के माध्यम से बताना है कि कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा यहाँ। तो चलिए देखते हैं। सबसे पहला आपका दिया गया है कि लेडी कैथरीन मेयो, तो इनका संबंध हो जाएगा मदर इंडिया से। Lady Catherine Mayo Mother India एक का दूसरा, और Larry Collins and Dominique Lapierre, तो बी का हो जाएगा आपका freedom at midnight, freedom at midnight हो जाएगा बी का पहला। और सी है राम मनोहर लोहिया, तो इनका संबंध हो जाएगा guilty man of India's partition, guilty man of India's partition C का हो जाएगा चौथा। और Jawaharlal Nehru discovery of India D का हो जाएगा तीसरा। दो एक चार तीन जिस विकल्प में होगा वैसे हो जाएगा, आप देख सकते हैं विकल्प ए जो है सही हो जाएगा दो एक चार तीन। अगला क्वेश्चन है 1942 में कांग्रेस के बम्बई अधिवेशन में किसके द्वारा भारत छोड़ो प्रस्ताव प्रस्तावित किया गया था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए जवाहरलाल नेहरू। 1942 में कांग्रेस के बम्बई अधिवेशन में जवाहरलाल नेहरू द्वारा भारत छोड़ो प्रस्ताव प्रस्तावित किया गया था, जिसे सरदार वल्लभ भाई पटेल द्वारा अनुसमर्थित किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है अब आपका, निम्नलिखित सॉरी मुस्लिम लीग के लाहौर अधिवेशन 1940 की अध्यक्षता किसने की थी? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी सही होगा, मोहम्मद अली जिन्ना ने। अब अगला क्वेश्चन है आपका, चंपारण में तिनकठिया प्रथा का तात्पर्य था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए तीन बटे बीस भूभाग पर नील की खेती करना। चंपारण में तिनकठिया प्रथा से तात्पर्य क्या था? तो कृषकों से तीन बटे बीस भूभाग पर नील की खेती कराए जाने से था। स्थानीय कृषक राजकुमार शुक्ला के आग्रह पर महात्मा गांधी ने अप्रैल 1917 में चंपारण सत्याग्रह प्रारंभ किया था। तो ये विकल्प यहाँ सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित में से भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के किस अधिवेशन में महात्मा गांधी ने कहा था कि गांधी मर सकते हैं परंतु गांधीवाद हमेशा बना रहेगा? तो डी विकल्प सही होगा, कराची अधिवेशन 1931 में इन्होंने कहा था। अगला क्वेश्चन है आपका, किसने कहा था कि तिलक भारतीय अशांति के जनक हैं? तो यह वैलेंटाइन सिरोल ने जो है यह कहा था कि तिलक जो है भारतीय अशांति के जनक हैं, ये ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला आपका, माउंटबेटन योजना आधार बनी किसकी? तो यह है आपका देश के विभाजन का आधार बनी थी माउंटबेटन योजना।
अगला क्वेश्चन है आपका, उन्नीस सौ सैंतीस में प्रांतों में मंत्रिमंडल के निर्माण के उपरांत कांग्रेस का शासन कितने महीने चला था? तो यह 28 महीने चला था, ए ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, डेक्कन एजुकेशनल सोसाइटी की स्थापना से कौन संबंधित था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी बीजी तिलक, यानी कि बाल गंगाधर तिलक। अगला क्वेश्चन है अब, बॉम्बे, मद्रास और कलकत्ता में उच्च न्यायालयों की स्थापना कब हुई थी? तो यह अठारह सौ इकसठ में किया गया था, ये ऑप्शन सही हो जाएगा। बॉम्बे, मद्रास और कलकत्ता उच्च न्यायालय की स्थापना ब्रिटिश संसद द्वारा अठारह सौ इकसठ के भारतीय उच्च न्यायालय अधिनियम के तहत अठारह सौ बासठ ईस्वी में की गई थी। तो ये विकल्प आपका यहाँ सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, आज़ाद हिंद फौज के अधिकारियों के लाल किले में चल रहे मुकदमे में उनके पक्ष में निम्नलिखित में से किसने वकालत की थी? तो इसका सही आंसर हो जाएगा option D sir Tej Bahadur Sapru ने। डी ऑप्शन जो है सही हो जाएगा यहाँ। और अगला क्वेश्चन है, जलियांवाला बाग हत्याकांड के विरोध में निम्नलिखित में से किसने वायसराय के कार्य परिषद से त्यागपत्र दे दिया था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी सर शंकरन नायर ने। और अगला प्रश्न है आपका, निम्नलिखित में से किसने सर्वप्रथम भारत के लिए औपनिवेशिक स्वराज्य की मांग की थी? तो इसका सही आंसर होगा option C sir Tej Bahadur Sapru और जयकर ने। और अगला क्वेश्चन है आपका, ये आपका वो UPPCS 2012 में जो है पूछे गए प्रश्न है। तो इसमें है आपका, औरंगजेब की मृत्यु के समय मराठा नेतृत्व किसके हाथों में था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी ताराबाई के हाथों में था। राजा राम की मृत्यु के बाद जो है उसकी विधवा पत्नी ताराबाई ने अपने चार वर्षीय पुत्र को शिवाजी द्वितीय के नाम से गद्दी पर बैठाया और मुगलों से स्वतंत्रता संघर्ष जारी रखा। औरंगजेब की मृत्यु के समय मराठा नेतृत्व ताराबाई के हाथों में ही था। तो डी विकल्प जो है यहाँ सही हो जाएगा आपका। अगला क्वेश्चन है, राम मोहन राय को राजा उपाधि किसने दी थी? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी अकबर द्वितीय ने। राम मोहन राय को राजा उपाधि तत्कालीन मुगल शासक अकबर टू ने प्रदान की थी। वे अकबर टू के प्रतिनिधि के रूप में 1830 ईस्वी में इंग्लैंड गए थे उनकी पेंशन को लेकर के। पेंशन बढ़ाने संबंधी सिफारिश को लेकर के जो है राजा राम मोहन लंदन गए थे। अगला जो प्रश्न है आपका, निम्नलिखित कॉलेजों में सर्वप्रथम किसकी स्थापना हुई थी? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए सही होगा यहाँ, हिंदू कॉलेज कलकत्ता की। हिंदू कॉलेज कलकत्ता की स्थापना जो है 1817 में हुआ था आपका, 1817 में हो गया था आपका हिंदू कॉलेज कलकत्ता की स्थापना। तो ये ऑप्शन जो है सही हो जाएगा यहाँ कि निम्नलिखित कॉलेजों में सर्वप्रथम किसकी स्थापना हुई थी? तो हिंदू कॉलेज कलकत्ता की स्थापना हुई थी। और यहाँ जो दिया गया है मुस्लिम एंग्लो ओरिएंटल कॉलेज जो कि आपका अलीगढ़ तो ये आपका 1875 में इसकी स्थापना हुई थी। कब हुआ था? तो 1875 में हुआ था। और दिल्ली कॉलेज की स्थापना 1824 में हुआ था। और मेयो कॉलेज जो कि अजमेर में है, तो इसकी स्थापना भी जो है आपका 1875 में की गई थी। 1875 सबसे पहले जो है आपका हिंदू कॉलेज कलकत्ता की स्थापना हुई थी 1817 में राजा राममोहन राय और उसके बाद जो है डेविड हेयर के साथ मिलकर के जो इन्होंने कलकत्ता में 1817 में हिंदू कॉलेज की स्थापना की थी। अगला है आपका शारदा अधिनियम के अंतर्गत लड़कियों एवं लड़कों के विवाह की न्यूनतम आयु क्रम से कितनी निर्धारित की गई थी? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी चौदह एवं अठारह वर्ष। अगला क्वेश्चन है आपका सूची वन को सूची टू के साथ मिलान करना है। तो एक तरफ आपका समाचार पत्र दिया गया है, दूसरी तरफ भाषा दिया गया है, तो यहाँ आपको जो है मिलान करना है। तो चलिए जो है देखते हैं, भारत मित्र समाचार पत्र किस भाषा में जो है प्रकाशित हुआ था? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सॉरी ये हिंदी भाषा में जो है प्रकाशित हुआ था भारत मित्र। ए का हो जाएगा तीसरा। तो यहाँ जो कूट जो है आपका ये छूट गया है, ए बी सी डी हो गया। तो भारत मित्र जो है हिंदी भाषा में प्रकाशित हुआ था। राष्ट्रमत जो है ये आपका मराठी भाषा में प्रकाशित हुआ था, तो बी का हो जाएगा चौथा। और प्रजामित्र जो है ये आपका गुजराती भाषा में प्रकाशित हुआ था, सी का हो जाएगा दूसरा। और नायक जो है आपका बंगाली भाषा में प्रकाशित किया गया था, डी का हो जाएगा पहला। तो तीन चार दो एक जो है आपका सही होगा। अगला क्वेश्चन है आपका, लंदन में ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के गठन के समय भारत का निम्नलिखित में से कौन बादशाह था? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए सही होगा यहाँ अकबर। अकबर का जो शासनकाल रहा था वह 1556 से लेकर के 1605 ईस्वी तक रहा। और ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी का गठन जो हुआ था वह आपका 1600 ईस्वी में हुआ था लंदन में। तो उस समय जो है भारत में किसका शासन था? शासन था तो मुगलों का शासनकाल था और अकबर का शासन था उस समय। ये ऑप्शन जो है सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है आपका, वे राष्ट्रीय नेता कौन थे जो 1925 में सेंट्रल लेजिस्लेटिव असेंबली के अध्यक्ष निर्वाचित हुए थे? तो वह थे विट्ठल भाई पटेल। डी ऑप्शन जो है सही हो जाएगा। विट्ठल भाई पटेल 1925 में सेंट्रल लेजिस्लेटिव असेंबली के अध्यक्ष निर्वाचित हुए थे। इनके निर्वाचन को स्वराजवादियों की बड़ी सफलता के रूप में देखा जा सकता है। और अगला क्वेश्चन है आपका, उन्नीस सौ सैंतीस के चुनाव के पश्चात यूपी में गठित मंत्रिमंडल को किसके, किसको वित्त विभाग सौंपा गया था? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी रफ़ी अहमद किदवई को।
अगला क्वेश्चन आपका सूची वन को सूची टू के साथ मिलान करना है और कूट के माध्यम से बताना है कि कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा यहाँ। तो चलिए देखते हैं, एक तरफ कांग्रेस का अध्यक्ष दिया गया है, दूसरी तरफ अधिवेशन और स्थान। तो सबसे पहला आपका डॉक्टर एम ए अंसारी। तो यहाँ जो है पहला आपका क्या दिया है, डॉक्टर एम ए अंसारी, तो यह हो जाएगा मद्रास अधिवेशन की इन्होंने अध्यक्षता की थी, तो ये क्या हो जाएगा तीसरा। और बी है पुरुषोत्तम दास टंडन, तो इन्होंने जो है नासिक अधिवेशन की अध्यक्षता की थी, बी का हो जाएगा चौथा। सी है सरोजिनी नायडू, तो इन्होंने कानपुर अधिवेशन की अध्यक्षता की थी 1925 में, और ये प्रथम भारतीय महिला थी जो कि कांग्रेस अध्यक्ष निर्वाचित हुई थी। तो सी का हो जाएगा आपका दूसरा। और सुभाष चंद्र बोस हरिपुरा अधिवेशन में जो है अध्यक्ष चुने गए थे, यह डी का हो जाएगा पहला। तीन चार दो एक आपका सही होगा, तीन चार दो एक आप देख सकते हैं विकल्प सी जो है यहाँ सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन अब आपका है, किस अधिनियम ने भारतवासियों को अपने देश के प्रशासन में कुछ हिस्सा लेना संभव बनाया? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए सही होगा, चार्टर एक्ट 1833। चार्टर एक्ट 1833 की साधारण धाराओं में सबसे महत्वपूर्ण धारा संख्या जो वह सतासी थी, जिसमें यह कहा गया था कि किसी भी भारतीय अथवा क्राउन की देशज प्रजा को अपने धर्म, जन्मस्थान, वंशानुक्रम, वर्ग अथवा इनमें से किसी एक के कारणवश कंपनी के अधीन किसी स्थान, पद अथवा सेवा के अयोग्य नहीं माना जा सकेगा। कालांतर में राजनैतिक आंदोलन में 1833 एक्ट की यह धारा प्रशासन में भागीदारी हेतु मुख्य आधार बनी थी। तो ये विकल्प आपका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपका, प्रथम महायुद्ध के दौरान कहाँ पर भारत की एक अनंतिम सरकार बनी थी जिसके प्रेसिडेंट राजा महेंद्र प्रताप थे? इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए अफगानिस्तान में। प्रथम महायुद्ध के दौरान 1915 में अफगानिस्तान में राजा महेंद्र प्रताप ने अपने सहयोगी बरकतुल्ला के साथ भारत की प्रथम अस्थायी सरकार का गठन किया था। और अगला क्वेश्चन आपका, निम्नलिखित में से किन आंदोलनों ने महिलाओं को घर की चार दीवारी से बाहर निकाला? तो नीचे दिए गए कूट से सही उत्तर चुनिए। पहला है स्वदेशी आंदोलन, दूसरा होम रूल आंदोलन, तीसरा असहयोग आंदोलन, चौथा है सविनय अवज्ञा आंदोलन। तो यहाँ जो है आपका सभी सही है, डी ऑप्शन सही होगा, एक दो तीन चार। स्वदेशी आंदोलन की एक महत्वपूर्ण उपलब्धि इसमें स्त्रियों की सक्रिय भागीदारी थी और शहरी मध्यम वर्ग की सदियों से घरों में कैद महिलाएं जुलूसों और धरनों में शामिल हुईं। उसके बाद से वे सभी राष्ट्रीय आंदोलनों जैसे कि आपका होम रूल आंदोलन, असहयोग आंदोलन एवं सविनय अवज्ञा आंदोलन में जो है सक्रिय रही। तो आपका डी विकल्प सही हो जाएगा, एक दो तीन चार सभी।
तो दोस्तों जो है ये था आपका UPPCS 2012 से लेकर के 2012 से लेकर के 2019 तक के प्री एग्जाम में पूछे गए सभी प्रश्न। ये आपका पार्ट वन है। सेकेंड पार्ट जो है आपको जल्दी मिल जाएगा, जिसमें आपको मेंस एग्जाम में पूछे गए जो है आधुनिक भारत के इतिहास के प्रश्नों को जो है कंप्लीट करा दिया जाएगा। तो दोस्तों यदि वीडियो पसंद आया हो तो लाइक शेयर कर दीजिएगा और चैनल को अभी तक आप सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, जिससे आने वाले अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको पहले मिल जाए। और इसका पीडीएफ आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा। नीचे डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक भी दे दिया गया है, वहाँ से ज्वाइन करके आप पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो को पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।